बिजनौर में लोकसभा चुनाव 2024 में वोटिंग प्रतिशत बढ़ाए जाने के उद्देश्य से बिजनौर शहर में दिव्यांग मतदाता जागरूकता रैली निकाली गई। जिले के जिलाधिकारी और पुलिस अधीक्षक सहित भारी संख्या में दिव्यांगजन रैली में हुए शामिल लोगों को 19 अप्रैल में वोटिंग करने के लिए किया जागरूक। दरअसल बिजनौर जिले की दोनों लोकसभा सीट नगीना सुरक्षित और बिजनौर लोकसभा सीट पर 19 अप्रैल को वोट डाले जाएंगे। वोटिंग परसेंटेज बढ़ाए जाने के लिए मतदाता जागरूकता को लेकर एक रैली का आयोजन किया गया। रैली का शुभारंभ बिजनौर जिलाधिकारी अंकित कुमार अग्रवाल व पुलिस अधीक्षक नीरज कुमार जादौन ने हरी झंडी दिखाकर किया। रैली के माध्यम से लोगों को 19 अप्रैल में अधिक से अधिक वोटिंग करने के लिए जागरूक किया गया। रैली में भारी संख्या में दिव्यांगजन, स्कूली बच्चे, कर्मचारी और अधिकारी मौजूद रहे, जो कई तरह के नारों से लिखी तख्तियां हाथों में लेकर लोगों को वोटिंग के लिए जागरूक करते हुए नजर आए। वहीं जिलाधिकारी अंकित अग्रवाल ने बताया कि मतदाता जागरूकता कार्यक्रम स्वीप कार्यक्रम जो बिजनौर जिले में चल रहा है, उसी क्रम में दिव्यांगजनों की रैली का आयोजन किया गया। इस रैली का यही मकसद है कि अधिक से अधिक लोगों को हम लोग प्रेरित करें कि जब दिव्यांगजन रैली से जुड़कर सब लोगों को प्रेरित कर रहे हैं, इसी तरह से सभी लोग जो वोटर हैं अपने घरों से बाहर निकले और 19 तारीख को जो हमारा मतदान दिवस है उस दिन सभी लोग आकर मतदान करें। पिछली बार हमारा सड़सठ परसेंट पोलिंग रहा था, इस बार हम लोगों का प्रयास है कि इसको बढ़ाकर सत्तर प्रतिशत से ज्यादा ले जाएं। सभी लोगों से अपील करना चाहूंगा कि वह अभी से प्लानिंग कर लें कि 19 तारीख को छुट्टी में हम लोगों को बाहर नहीं जाना है, हम अपना वोट जरूर देंगे। सबसे पहले हमें अपना वोट देना है, उसके बाद हम कोई और काम करेंगे। इस मौके पर जिलाधिकारी अंकित अग्रवाल, पुलिस अधीक्षक नीरज कुमार जादौन, विकलांग एसोसिएशन के अध्यक्ष M R Pasha, S D M सदर शिव सिटी शहर कोतवाल सहित भारी संख्या में लोग मौजूद रहे। बिजनौर से नीरज कुमार की रिपोर्ट।
कार्यक्रम जो स्वीप कार्यक्रम हम लोग का जिला बिजनौर में चल रहा है, उसी के दृष्टिगत आज यहाँ पे दिव्यांगजनों के रैली का आयोजन किया गया है। इस रैली का यही मकसद है कि अधिक से अधिक लोगों को हम लोग प्रेरित करें कि जब दिव्यांगजन जब रैली से जुड़ के सबको प्रेरित कर रहे हैं और इसी तरह से सभी लोग हम लोग के जितने भी वोटर हैं सभी लोग घर से बाहर निकलें और 19 तारीख को जो हमारा मतदान दिवस है उस दिन सभी लोग आके मतदान करें। पिछले बार हमारा सड़सठ प्रतिशत के आसपास पोलिंग रही थी, इस बार हम लोग का प्रयास है कि इसको कम से कम बढ़ा के 70 के ऊपर इसको ले जाया जाए। तो मैं आपके चैनल के माध्यम से सभी से ये अनुरोध करना चाहूँगा कि 19 तारीख को अभी से आप लोग अपना प्लानिंग कर लिए कि 19 तारीख को हम लोग को छुट्टी में बाहर नहीं जाना है, हम लोग उस दिन अपना वोट ज़रूर देंगे। सबसे पहले हमें अपना वोट देना है, तब हम लोग किसी और चीज़ का काम करेंगे या और कोई काम करेंगे।
प्रयास हमारे पूरे प्रशासन का, पुलिस का और सभी हमारे जो सहयोगी हैं, खासतौर पे दिव्यांग एसोसिएशन के पाशा जी, इन सबका है कि हमें पोलिंग परसेंटेज बढ़ाना है और पूरा प्रयास हमारा रहेगा कि जागरूकता फैलाई जाए जिससे कि हम लोग 70 परसेंट क्रॉस कर जाएं। आप सभी से अनुरोध है कि आप स्वयं भी इसको जागरूकता फैलाएं इसमें और सभी में संदेश भेजें कि अधिक से अधिक संख्या में हम लोग वोट डालने आएँ। Thank you.